फिर से स्वागत करता हूँ आपका विहार बोट के नमर वन चैनल में जिहां दोस्ते नहीं जैसे कि आपको पता होगा कि विहार बोट ने अपना ऑफिसली हिंदी मोडल पेपर जारी कर दिये हैं तो उसका आज हम लोग सोलूशन करने वाले इस वीडियो में तो चलिए गा इ प्रफिटर्ण में बदला हुआ है तो इस पूरी तरह से अम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहेंगे आपको एक भी कोश्चन का एंसर यहां गलत मिलने वाले नहीं तो आप इस वीडियो को पूरी तरह से देख लेंगे क्योंकि कि सब भी सब्जेट का हम लोग अफलोड करते रहते हैं अगर आपको बने रहना तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में एक बार वीडियो को जब कर करें क्या है तो देख सकते हैं तो चले कश्छ पहले इसमें कुछ लिखे हूं इसको आपको आपक बड़ा चुने गए सही विकल्ब पर उत्तर पत्रिका पर चिन्नित करें तो जिसके बता होगा जिन में से कोई एक सही है इन हंडेड यानि परश्णों से यानी किनी 50 परश्णों का ही आपको उत्तर देना श्रीद्ध कर देना जिसमें से आपको 50 उत्तर देना तो चलिए यानि इधर से उदर से मतलब घूमाखर के पूछ सकता है ठीक है तो इसका आपको पुशा जाएगा कि इसका जनम कहा हुआ था ठीक है बेगुसराय में हुआil नहीं उन्हीं सो आट में वहाता चलिए आपको इतना डिप नॉलेज देंगे तो बहुत सारे को अपनों को बहुत लूग बन जाएंगे तो देखिए क्या कहा रहा है कि दूसरा नमर कोशन में कि सिक्षा सिर्षक यानि सिक्षा सिर्षक संभाशा के वक्ता कौन है जै इसका राइट एंसर क्या होगा तिनका ऑप्सन नमर एविल विदर राइट एंसर हो जाएगा ठीक है ललित निबंद हो जाएगा चले फिरम लोग नेक्स्ट को कबर करते हैं उसने कहा था किस परकार की कहानी है बहुत ही इंपोर्टन कोशन है इसे लगभग आपको बहुत साड़ा इनी कोशन देखने को मिलेंगे ठीक है करम परधान भाव परधान उसके बाद तीसरा में उप्सन में क्या चरित्र परधान उसके धर्म परधान तो इसका पांच का आपका राइट एंसर क्या हो टिक्विदा-उसर हो जाएगा ठीक है जा इसकाने मुहन राकेषओ जाएगा चले फिर लोग नेकश्ट को कभर करते हैं उम परकास वालमी के माता पीता का नाम क्या था तो साथ का राइट एंसर क्या हो जाएगा आपसर नमर इए विदा राइट एंसर को जाएगा साथका अप्सन नमर बी विडियो को सेर कर दें मैं आपके लिए इतना मेहनत करता हूँ आप मेरे लिए इतना जरूर कर सकते हैं हमें उम्मीद है आप पर एक बार वीडियो को एक लाइक कर देंगे ठीक है नेक्स्ट को सदानी रा किस नदी के नदी को निमित बनाकर लिखा गया है गंडक गोदावाडी यह मुना ठीक है तो नव नमर आपके स्क्रीन पर कोशन किसका राइट एंसर क्या हो जाएगा ओप्सन नमर बी विदर राइट एंसर हो जाएगा ठीक है चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट को सन को कभर करेंगे क्या क्या है ठीक है धागर शब्द का अर् चले फिर हम लोग नेक्स्ट को सन को कभर करते हैं कि चंपारन में गांदी जी के चमतकार की खथा किस ने लिखी है मात्मा गांदी राजेंदर परशाथ यानि राधा किरिष्ण शरदार पटेल हो जाएगा तो इसका राइट एंसर क्या होगा है यानि आपको बताना है ठी जे परकास नडायन की पतनी का क्या नाम है ठीक है परवावती देवी शैमावती देवी उसका रतना वली या दमेंती देवी तो इसका राइट एंसर आपको बताना बारा का राइट एंसर क्या हो जाएगा ठीक है परवावती देवी हो जाएगा चले फिर हम लोग नेक्स् बरजभासा के कवी है संस्कृत बरजभासा अवधी मैथिली इसका राइट एंसर क्या होगा चोड़ा का ऑफसन नमर यानी बी विल विदर राइट एंसर हो जाएगा ठीक है बरजभासा चले फिर हम लोग नेक्स्ट को कबर करते हैं चातर साल दसक के रतनकार कौन है तुलश संकर परशाद की भासा कौन सी थी इसका राइट एंसर क्या होगा यानी तो सोले नमर कोशन का आपका जो राइट एंसर हो जाएगा खड़ी बोली हिंदी था ठीक है चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट को कबर करते है क्या कह रहा है कि तुमूल कोलहाल कलहा में सिर्शक कविता कि निराला इसका राइट एंसर हो जाएगा चलिए ठीक है कोशन नमर रठार है आपका स्क्रिन पे ध्यान से दिखेएगा इसमें क्या कह रहा है कि हैंडी लोग पेज कहां के रहने वाले थी बहुत फ्यजिक पहले पाड़े में आपको एक वीडियो में बताए था कि हैंड को कभर करते हैं आपके स्क्रीन पर 90 नमर को देखेगा कभी भूशन को भूशन उपाधी किसने दी थी चाहतर साल शिवाजी ठीका राज रुदर्शा ठीका औरंग जेव इसका राइट एंसर क्या होगा 19 नमर का राइट एंसर हो जाएगा ठीक है राज रुदर्शा ठीक है चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट कोशन को कभर करते हैं आपके स्क्रीन पर है आधिक आधिनायक कैसी कविता है शिरंगाडिक वैंग आत्मक ठीक है एतिहासिक उपदेश आत्मक ठीक है इसका राइट एंसर क्या होगा 20 का ओप्सन नमर यानि बी राइट एंसर क्या हो जाएगा कली राम हो जाएगा चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट को कभर करते हैं जैक करिष्ण मूर्ती किस रूप में देखे जाते हैं ठीक है बहुत ही इंपोर्टन कोशन है इसके बारे में लगभग कोशन आपको देखने को मिलेंगे 22 का राइट एं पात्रिका के सामबादक रहे हैं ठीक है धर्मयूग शाडिका आलोचना आजकल ठीक है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा 23 का आलोचना हो जाएगा चले फिर हम लोग नेक्स्ट कोशन को कभर करते हैं हिंदी साहित का सूरिय किसे कहा जाता है विधापती सूर्दास तु टेहरा है कविता संगर है के रचिता कौन है गजानन मावद मुक्तबोज उसके बाद सची ना सची दानंद हिरानंद वाक्सो अगे ठीक है तीसरा आप्सन में आपका जो कह रहा है क्या कह रहा है रामधारी सिंदिनकर या रगुविर शाह होगा तो इसका राइट एंसर क् सब्सके बाद सब्सके में या करो हाद करते हैं चली आपका संदिविचेद आपका बास वीचेद ही गेज और अक या गेज और अक होगा या गाज और अक होगा तो इसका right answer क्या होगा 27 का option number क्या हो जाएगा 27 का option number B will be the right answer हो जाएगा ठीक है गेज और अक हो जाएगा चले फिर हम लोग next question को cover करते है यादि परमार्थ सब्द का संदी विच्छेद है यानि परमार्थ सब्द का संदी विच्द है परम जोर अर्त होगा या मोर्थ होगा या परमा जोर अर्थ होगा तो राइट एंसर थगा ऊफ्षियों क्या हो जाएगा निए अप्शन नमर एव राइट या वीदाजोर अर्थी या विदाजोर अर्थी होगा एविदाजोर थी होगा ठीक है तो 29 नमर क्या हो जाएगा ये 29 का option number B will be the right answer हो जाएगा ठीक है विदा जोर अर्थी चले फिर हम लोग next question को कभर करते हैं क्या कलाता है दुर्गम सब्देका विलोम होगा यानि आगम होगा या सुगम होगा या अलभे होगा या अगम होगा इसका right answer क्या होगा 31 का right answer option number A will be the right answer हो जाएगा यानि परती कुल हो जाएगा चले फिर हम लोग next question को कभर करते है क्या कलाता है क्या आरो ही सब्देका विलोम होगा यानि आरो ही सब्देका जो विलोम होगा तो इसमें से कौन सा होगा 32 का right answer आरो ही हो जाएगा चले फिर हम लोग next question को देखते है क्या कलाता बहुत ही question आरो ही व्याकरन से आपका 30 question पूछे जाएगे तो जिसमें से आपको बहुत ही easy question रहेगा तो विराग सब्देका विलोम होगा क्या आरो होगा या अनुराग होगा या सुराग होगा या राग होगा इसका right answer को जाएगा 33 का आपका विराग का क्या होगा बहुत easy question आपको मालुमी होना चिर 33 का option number क्या होगा option number B will be the right answer विराग का अनुराग हो जाएगा ठीक है फिर आम लोग next question को देखते हैं आखों का ताड़ा होना मुहाबरेकारत क्या होगा ये तो बहुत easy question है ठीक है यानि प्याड़ा होना है यानि पिरिया होना होना है option number C will be the right answer हो जाएगा चलिए उट के मुह में जीड़ा मुहाबरेकारत क्या होगा option number C right answer हो जाएगा चलिए कान काटना मुहाबरेकारत क्या होता है कटकना होना मुर्क होना चतूर होना या विनर्म होना है यानि चतूर होना है option number B will be the right answer हो जाएगा घी के दिये जलाना मुहाबरेकारत क्या होगा तो बहुत easy question है बहुत easy question होगा आपको यह लगेगा घी के दिये जलाना मुहाबरेकारत क्या होगा परसंत ना है खुशी मानाना है ठीक होना है परसंता व्यक्त करना है option number B will be the right answer हो जाएगा ठीक है नगर सब्देका विसेशन होगा तो यहाँ तो यहाँ आपका क्या हो जाएगा यहाँ रंग सब्द का विसेशन यानि रंग बाज या रंग इन होगा इसमें से आपको दो मैनों से किसी को आपको राइट एंसर देना है इसका comment section में आप हमें एंसर बताएंगे ठीक है बहुत easy question है अगर confused है तो आप हमें description में दे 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 हैं इसके बारे में आप देख लेंगे बाजन करके ठीक है पत्थर सब्द का विसेशन होगा पत्थर सब्द का विसेशन होगा पत्थर बाज पत्र आदिल ठीक है पहाड़ी पत्थर का सब्द का विसेशन होगा यहां भी अपका भरती है भरती है यह चीज ध्यान ठीक है ठीक है भरती है चलिए जीव जनतु सब्द काउन सा समास है अभीवाई समास हो जाएगा ठीक है चलिए गाइस आप लोगों को आगर पीडिएफ या नौट्स या मोडल पेपर किसी विच परकार का आपको प्राप्त करना है तो यह स्क्रीन पे जो नंबर दिया वाइस पर करेंगे 9162055090 यह क्योंकि अनुभावी सिच्छों की द्वारा जो नौट्स को पराप्त करना चाहते तो इस नमर पर आपको नौट्स मिल दाएंगे ठीक है अपके लिए इतना मेनत करता हो तो आप मेरे लिए इतना जरूर्ट कर सकते हमें अम्मीद आपका ठीक है तो हमें स समास तत्वपुर्ण समास द्यूबी समास क्या हो जाएक एसका 43 का राइट एंसर यहांनि आपसे नमर एविदर राइट एंसर हो जाएगा तो चलिए फिर मोग नेक्स्ट को कभर करते हैं ठीक है वीडियो बहुत लॉंग हो रहा है क्या करां संब्स द्यूबी समास तो आपको पता हिं होगा में सभी वैटे ऑप्सन लिए इसमें भी बहुत बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं ठीक है कंफ्यूज होना क्योंकि यह जल जो हते हैं ठीक है फिर आम लोग नेक्स्ट को कबर करते हैं दल सब्दे का कौन सा नहीं लिए लिए इंसर बताना तो फॉर्टी एट का आप्सन नमर एव विल भी तर लिए ठीक है क्योंकि आप खुद देखी रहे हैं अभी फिप्टी तक नहीं वह आप इतना सारा वहाइकरन से लगभग कोशन चल रहा है ठीक है तो चलिए फिर लोग यहानि फोर्टी नाइन को देखते हैं रुमाल सब्दे कौन लिंग है ठीक है रुमाल सब्दे जो है न उफ हो जाएगा ठीक है तो आप इसका दूसरा पाट बनाएं आप पहला लोग का पहला वीदियो का पाट नहीं कहते हुआँ जल्दी कर लिए अगर आप जितना हमें लाइक ठोकेंगे उतना हम जल्दी ही आपके लिए नेक्स पार्ट लेके आएंगे तो आप मेरे लिए मेहनत करता हूँ आप मेरे लिए इतना जरूर कर सकते हैं तो चले गाई यहीं तक वीडियो का में इंट करता हूँ जहिंद जवारत और आप लोग एक बार जान लें अगर जिसको अगर पीडियाफ लेना है तो उस नमर पर आप कॉंटेक की जगा आपको पीडियाफ मिल जाएंगे यहीं तक में वीडियो का में इंट करता हूँ जब तक लिए जहीं जवारत